आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और इस वीडियो में हम देखेंगे राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कक्षा 10 के विज्ञान का मॉडल पेपर। और ये जो मॉडल पेपर है वो आपके excellent की जो डेस्क वर्क आती है उस डेस्क वर्क का आपका जो मॉडल पेपर नंबर दो है। और इस वीडियो में हम इस डेस्क वर्क के जो मॉडल पेपर नंबर दो है उसके तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तीस प्रश्नों का मतलब प्रश्न संख्या एक के बारह प्रश्न, प्रश्न संख्या दो के आपके छः प्रश्न और प्रश्न संख्या तीन के वापस आपके बारह प्रश्न। इस प्रकार आपके टोटल हम इस वीडियो में तीस प्रश्नों की चर्चा करेंगे, यानी कि आपके इस वीडियो में तीस नंबर के जो प्रश्न है वो कवर होने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इसके बाद में हम बाकी के अन्य मॉडल पेपर भी देखेंगे और बाकी के जो मॉडल पेपर हैं excellent के वो सभी आपको यहाँ पे मिलेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसकी पीडीएफ भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। तो पहला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक है, निम्न प्रश्नों के उत्तर का सही विकल्प चयन कर उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो इस प्रकार के प्रश्न जो आएंगे उसमें आपको जो पहला प्रश्न है उसके बारह प्रश्न होंगे, तो बारह ही प्रश्नों का उत्तर आपको एक टेबल बनाकर उस टेबल में आपको इसके उत्तर लिखने हैं। तो पहला प्रश्न है आपके इसमें, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है। तो वृक्क जो होता है वो किसका भाग होता है? पोषण, श्वसन, उत्सर्जन और परिवहन। तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा इसमें उत्सर्जन। अगला प्रश्न है, पादप में जाइलन उत्तरदायी होता है जल वहन का, भोजन वहन का, अमीनो अम्ल वहन का या ऑक्सीजन वहन का। तो इसका जो सही उत्तर है वो है इसमें जल वहन का। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें जल वहन। प्रश्न संख्या तीन है, पहला का तीसरा, मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? ऑप्शन है प्रमस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, मेडुला ऑब्लांगेटा या इनमें से कोई नहीं। तो अपना जो सही उत्तर है वो हो जाएगा इसमें प्रमस्तिष्क। प्रमस्तिष्क जो होता है वो मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। फिर प्रश्न संख्या चार है, निम्न में से कौन सी अनैच्छिक क्रिया है? अनैच्छिक का मतलब जिसका नियंत्रण अपने हाथ में नहीं होता है। तो लिखना ऐच्छिक क्रिया है, कूदना ऐच्छिक क्रिया है, थूकना भी ऐच्छिक क्रिया है, लेकिन जो पलक झपकना है वो इसमें अनैच्छिक क्रिया का उदाहरण है। इसी प्रकार से अपने हृदय की जो धड़कन है वो भी अनैच्छिक क्रिया है। प्रश्न संख्या पाँच है, किसी गोलीय दर्पण तथा किसी पतले गोलीय लेंस दोनों की फोकस दूरियां, जो प्रत्येक की फोकस दूरी वो माइनस के पंद्रह सेमी है, तो दर्पण तथा लेंस संभवतः कौन सा होगा? ये दोनों अवतल होंगे, दोनों उत्तल होंगे, अवतल लेंस और उत्तल लेंस दर्पण होगा, या फिर अवतल दर्पण और उत्तल लेंस होगा।
तो इसका जो सही उत्तर है वो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, दोनों ही अवतल होंगे, यानी कि लेंस भी अवतल है और दर्पण भी अवतल है। छठा प्रश्न है, किसी दर्पण में दर्पण से आप चाहे जितनी दूर खड़े हो आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा बनता है, प्रतीत होता है। संभवतः दर्पण है केवल समतल है, केवल अवतल है, केवल उत्तल है, समतल और उत्तल दोनों, समतल अथवा उत्तल। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो चौथा ऑप्शन होगा, समतल अथवा उत्तल। अगला प्रश्न है, दो चालक तार जिनके पदार्थ लंबाई तथा व्यास समान है, जो किसी विद्युत परिपथ में पहले श्रेणी क्रम में और बाद में समांतर क्रम में संयोजित किए जाते हैं। श्रेणी क्रम और समांतर क्रम संयोजन में से उत्पन्न जो ऊष्मा है उसका अनुपात बताना है। एक अनुपात दो, एक अनुपात चार, चार अनुपात एक, दो अनुपात एक। इसका जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा अपना इसमें चार अनुपात एक। आठवां प्रश्न है, एक माइक्रो ओम का मान कितना होगा? माइक्रो ओम का मान कितना होगा? दस की घात माइनस नौ ओम, दस की घात माइनस छः ओम, दस की घात माइनस तीन ओम या फिर एक ओम। तो एक माइक्रो ओम की पूछा है तो माइक्रो ओम का मतलब होता है दस की घात माइनस छः ओम। दस की घात माइनस छः ओम ये माइक्रो ओम का मान होता है। और अगर आपको पूछे मैक्रो ओम तो मैक्रो ओम का जो मान होता है वो दस की घात माइनस तीन ओम होता है। तो माइक्रो और मैक्रो में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो अपने ध्यान रखना है। नवा प्रश्न है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? जनित्र, गैल्वेनोमीटर, अमीटर और मीटर। तो जो विद्युत धारा उत्पन्न करती है उस युक्ति को जनित्र या फिर जनरेटर कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन जनित्र। दसवां प्रश्न है, लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होगा? तो हाइड्रोजन गैस तथा आयरन क्लोराइड बनता है। दूसरा ऑप्शन है क्लोरीन गैस एवं आयरन हाइड्रोक्साइड बनता है। तीसरा ऑप्शन है कि कोई अभिक्रिया नहीं होती है। और चौथा ऑप्शन है इसमें आयरन लवण एवं जल बनता है। तो जब हम लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालते हैं तो इससे एक तो हाइड्रोजन गैस बनती है और एक आयरन क्लोराइड बनता है। तो सही उत्तर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। ग्यारहवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तनु अम्ल के साथ संयोग करके हाइड्रोजन गैस निकालता है? क्लोरीन, तांबा, जस्ता और सल्फर। इसका जो सही उत्तर है वो है इसमें जस्ता या जिंक। अगला प्रश्न बारहवां है इसमें, निम्न में से कौन सा तत्व धात्विक है? फास्फोरस, और हीलियम, लिथियम और सल्फर। तो धात्विक तत्व का जो नाम है इसमें लिथियम है। अब आपको बारह ही प्रश्न कर को जो इस प्रकार से एक सारणी बना के अपनी परीक्षा की कॉपी में एक साथ इनके सभी के उत्तर लिखने हैं ताकि आपको जो नंबर पूरे में से पूरे मिले। दूसरा प्रश्न है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, जिसमें आपके छः प्रश्न आएंगे छः नंबर के। हमने बारह प्रश्न देखे पहले प्रश्न के, अब दूसरे प्रश्न के हम छः प्रश्न रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले देखेंगे। तो पहला प्रश्न का, दूसरे का पहला है, मस्तिष्क रिक्त स्थान में बंद होता है। तो मस्तिष्क कहाँ बंद होता है? तो मस्तिष्क जो बंद होता है वो कपाल गुहा में बंद होता है। इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा कपाल गुहा। तो प्रश्न संख्या दो का जो पहला है उसका आंसर हो जाएगा कपाल गुहा। इसको हम लिखेंगे कपाल गुहा, कपाल गुहा, ये इसका जो इसमें आंसर होगा। पहला का, दूसरे का पहला है कपाल गुहा। फिर आता है इसमें दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में परिवहन मुख्यतः द्वारा होता है। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो परिवहन शरीर में किसके द्वारा होता है? तो वो रुधिर के द्वारा होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रुधिर या फिर रक्त, दोनों एक ही बात है। रक्त से याद आया, आपको बताना है कि कौन सा जो ब्लड ग्रुप होता है वो सभी को अपना रक्त दे सकता है। सर्वदाता रक्त समूह किसको कहते हैं? ठीक है, यूनिवर्सल डोनर कौन से ब्लड ग्रुप को कहा जाता है, इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। फिर तीसरा प्रश्न है, रिक्त स्थान कारक में अजीवित अंश सम्मिलित होते हैं। तो कौन सा कारक है वो? तो वो है अजैविक कारक। तो यहाँ हम लिखेंगे अजैविक कारक। अजैविक कारक में जो अजीवित अंश होता है उन्हीं को सम्मिलित करते हैं, जैसे पानी, मृदा, ठीक है, हवा, पृथ्वी। पांचवा प्रश्न है, सॉरी चौथा प्रश्न, जो जीव उत्पादक द्वारा उत्पादित भोजन पर प्रत्यक्ष रूप से निर्भर करते हैं वो क्या कहलाते हैं? जो प्रत्यक्ष रूप से भोजन पर उत्पादित, जो उत्पादक द्वारा उत्पादित भोजन है उस पर निर्भर करते हैं, उनको उपभोक्ता कहा जाता है। तो यहाँ हम भरेंगे उपभोक्ता। ये दूसरे का जो चौथा प्रश्न है उपभोक्ता इसमें आ जाएगा। फिर सवाल नंबर पाँच है, एक लेंस की फोकस दूरी पचास सेमी है तो उसकी फोकस जो क्षमता है वो कितनी है? तो लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायप्टर, और डायप्टर बराबर होता है एक बटा एफ, यानी कि वन अपॉन फोक, एफ, तो एक बटा एफ जो है वो डायप्टर के बराबर होता है, जिसको हम लेंस की क्षमता कहते हैं। ये जो वन अपॉन एफ होता है, इसमें जो एफ का मान है वो मीटर में होता है। तो पहले तो हमें सेंटीमीटर में दे रखा है फोकस दूरी, उसको हम मीटर में चेंज करेंगे। तो पचास सेमी में कितने मीटर होते हैं, तो पचास सेमी में हम सौ का भाग देंगे तो जीरो पॉइंट पाँच जीरो मीटर आ जाएगा, यानी कि जीरो पॉइंट पचास पाँच जीरो मीटर। अब हमें ज्ञात करना है डी, तो सूत्र होता है वन अपॉन एफ, तो इसको हम लिखेंगे one upon zero point five zero, point हटाएंगे तो ऊपर लगेगा दो जीरो, पचास का भाग सौ में गए तो दो डायप्टर इसका आंसर होगा। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा यहाँ पर दो डायप्टर। छठा प्रश्न है, एक अश्वशक्ति के बराबर है। तो अश्वशक्ति कितने वाट के बराबर होते हैं? अश्वशक्ति का मतलब होता है एचपी, कितने हॉर्स पावर, एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं वो आपको बताना है। तो एक एचपी बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट, ये इसका जो सही उत्तर होगा। तो दूसरे के छह ही प्रश्न आपको एक साथ लिखने, इसका भी आप ध्यान रखें। अब चलते हैं प्रश्न संख्या तीन की ओर। देखो तीसरे प्रश्न में आपको बारह प्रश्न मिलेंगे और बारह ही प्रश्नों के उत्तर आपको एक साथ लिखने हैं। कोशिश ये करें कि सभी के सभी उत्तर जो किसी के एक से अधिक भाग है तो सभी के जो उत्तर है वो एक साथ लिखें। जैसे तीसरे का पहला प्रश्न है, दो एक कोशिकीय जीवों के नाम बताना है। तो दो एक कोशिकीय जीव कौन कौन से हो जाएंगे? देखो एक तो होता है अमीबा, जो अमीबा होता है वो एक कोशिकीय जीव है। इसके अलावा जो पैरामीशियम, जो पैरामीशियम है वो भी एक कोशिकीय जीव है। पैरामीशियम ये एक कोशिकीय जीव है। यूग्लीना भी जो एक कोशिकीय जीव है। प्रश्न संख्या तीन, सॉरी दो, प्रश्न संख्या दो है, स्थानीय हार्मोन किसे कहते हैं? प्रश्न संख्या दो है, स्थानीय हार्मोन किसे कहा जाता है? तो ऐसे जो हार्मोन है जो स्रावित होने वाले स्थान पर ही प्रयुक्त होते हैं, जहाँ वो, जहाँ से वो स्रावित हो रहे हैं उसी स्थान पर वो प्रयुक्त होते हैं, तो उनको स्थानीय हार्मोन कहा जाता है। तीसरा प्रश्न है, एक आहार श्रृंखला में तीसरे पोषी स्तर पर हमेशा कौन होता है? तो आहार श्रृंखला में जो तीसरा पो-, पोषी स्तर है वहाँ पर हमेशा मांसाहारी जीव मिलते हैं। तो सही उत्तर हो जाएगा मांसाहारी, यहाँ पर हमेशा आपको मांसाहारी जीव ही मिलेंगे तीसरे स्तर पर। चौथा प्रश्न है, चिपको आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? चिपको आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो चिपको आंदोलन का जो नेतृत्व है वो किया था सुंदरलाल बहुगुणा। इसका सही उत्तर हो जाएगा सुंदरलाल बहुगुणा। सुंदरलाल बहुगुणा जी ने चिपको आंदोलन का नेतृत्व किया था।
पांचवा प्रश्न है, भारत के किस प्रदेश में नगर सिंचाई परियोजना को कुला के नाम से पुकारा जाता है? तो कुला कौन से प्रदेश में कहा जाता है? तो कुला जो कहा जाता है वो हिमाचल प्रदेश, एचपी। एचपी का मतलब होता है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में ये कुला के नाम से जानी जाती है। फिर छठा प्रश्न है, विद्युत धारा मापने का यंत्र का नाम लिखिए। तो विद्युत धारा मापने का जो यंत्र होता है उसको कहा जाता है अमीटर। अमीटर विद्युत धारा मापने का यंत्र होता है। इसके अलावा इस अमीटर को जो श्रेणी परिपथ होता है उसके श्रेणी क्रम में लगाया जाता है, उसके श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। आपको पता कर बताना है कि समांतर क्रम में कौन सा जो उपकरण है वो लगाया जाता है। सातवां क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स अदिश राशि है या फिर सदिश? तो चुंबकीय फ्लक्स जो है वो हमेशा अदिश राशि होती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा अदिश राशि। आठवां प्रश्न है, वेबर किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो वेबर जो है वो चुंबकीय फ्लक्स का ही मात्रक होता है। वेबर चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है। तो सही उत्तर हो जाएगा चुंबकीय फ्लक्स। नौवां प्रश्न है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? तो calcium oxygen hydrochloride, C A O C L two, C A O ये कैल्शियम ऑक्सीजन और क्लोराइड सी एल टू, ये जो सूत्र है वो विरंजक चूर्ण का सूत्र है। दसवां प्रश्न है, नियोन किस प्रकार की गैस है? तो नियोन जो है वो अक्रिय गैस है, नियोन अक्रिय गैस है। एक प्रश्न का उत्तर आपको जवाब देना है, कमेंट करना है कि ऐसी कौन सी धातुएं जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती हैं। इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। वह धातु जो कमरे के ताप पर है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। फिर अगला प्रश्न है ग्यारहवा, ग्यारहवा प्रश्न है, कॉपर सल्फेट विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो कॉपर सल्फेट विलयन का जो पीएच मान है वो सात से कम होता है, सात से कम, क्योंकि इसकी प्रकृति जो होती है वो अम्लीय प्रकृति का होता है। बारहवां प्रश्न है, एसिटिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा एक। एक प्रश्न का उत्तर आपको और कमेंट करना है। जो साधारण नमक होता है जिसको हम घरेलू उपयोग में लेते हैं, काम में लेते हैं घर पे खाने बनाने में, तो उस नमक का सूत्र क्या है वो आपको कमेंट करना है। रासायनिक नाम में बता दूं आपको नमक का, सोडियम क्लोराइड। तो इसका आपको जो कमेंट बॉक्स में लिखना है इसका रासायनिक सूत्र।
तो ये आज के इस वीडियो में हमने 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा की। बाकी के जो वीडियो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, बाकी के मॉडल पेपर भी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसकी पीडीएफ आपको हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर मिलेगी। तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से आप जो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें और इसकी पीडीएफ आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। वो सारे के सारे सोल्व पेपर के रूप में आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। तो गणित के और बाकी विषय के भी मॉडल पेपर देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।